प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तीसरी पारी की शुरुआत होने जा रही है और आप में से कई लोग मेरा ये कार्यक्रम तब देख रहे होंगे जब प्रधानमंत्री पद और गोपनीयता की शपथ ले लेंगे। मगर शपथ ग्रहण के 2 दिन पहले ही करप्शन के मुद्दे पर मोदी 3.0 यानी कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तीसरी पारी पर सवाल उठ गए हैं। आज इस कार्यक्रम में साथ ही हम इस बात को लेकर चर्चा करेंगे कि modi 3.0 यानी कि मोदी की तीसरी पारी में पत्रकारिता का क्या भविष्य है। मगर मैं शुरुआत करप्शन के साथ कर रहा हूं। आपकी स्क्रीन पर यह हैं praful patel. क्या आप जानते हैं कि मनी लॉन्ड्रिंग को लेकर इन पर जो तमाम आरोप थे वो निरस्त कर दिए गए हैं, वो खत्म कर दिए गए हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के शपथ ग्रहण से 2 दिन पहले, इससे बड़ी विडंबना क्या हो सकती है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने तमाम चुनावी भाषणों में खुद को भ्रष्टाचार के खिलाफ गारंटी बताया था और praful patel को करप्शन के मामले में क्लीन चिट मिल गई है। खबर क्या कहती है दोस्तों आपके स्क्रीन पर, उन्हें मनी लॉन्ड्रिंग मामले में राहत मिली है। यही नहीं, प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी जो लगातार विपक्ष पर निशाना साधता है और उन पर दबाव डालता है कि वो अपनी पार्टियां छोड़ के बीजेपी की गोद में जाकर बैठ जाएं, ईडी ने जितनी भी कार्रवाई praful patel पर की थी उसे अवैध करार दे दिया गया है। बात यहां नहीं रुकती है। यही नहीं, उनके 180 करोड़ की जो संपत्ति थी जो जब्त कर ली गई थी उसे भी क्लियर कर दिया गया है, रिहा कर दिया गया है। और यही नहीं, जो तमाम फ्लैट्स praful patel के जितने भी बंगले थे या जितने भी मकान थे जिन्हें जब्त कर दिया गया था दोस्तों, उसे भी क्लियर कर दिया गया है। क्यों? क्योंकि praful patel अजीत पवार की एनसीपी में हैं और जैसा कि आप जानते हैं अजीत पवार जो हैं वो महाराष्ट्र सरकार में बतौर डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर हैं। मैं प्रधानमंत्री से फिर पूछना चाहता हूं कि आपके शपथ ग्रहण से 2 दिन पहले यह खबर क्यों आई और फिर भी आप अपने आप को भ्रष्टाचार के खिलाफ गारंटी बताएंगे? मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा दोस्तों, praful patel जब उद्धव ठाकरे के साथ थे या शरद पवार के साथ थे तब उन्हें किस तरह से कानून का सामना करना पड़ रहा था। 3 मिसालें आपके सामने, ये देखिए। Underworld gangster Iqbal Mirchi case, ED attaches property of NCP leader and MP Praful Patel. ED confiscated the property of CJ House building located in Worli area of Mumbai. ये 21 जुलाई 2022 की खबर है। अंडरवर्ल्ड डॉन इकबाल मिर्ची के साथ संबंध बताए गए थे praful patel के और उनकी काफी संपत्ति जब्त कर दी गई है। और जो खबर मैंने आपको बताई उसके मुताबिक अब वो तमाम संपत्ति जो है वो रिहा कर दी गई है, रिलीज कर दी गई है। दूसरी खबर, Delhi, former civil aviation minister Praful Patel leaves from Enforcement Directorate office. He was questioned by the agency for nearly 8 hours today in connection with the multi-crore airline seat sharing scam.
जब वो यूपीए सरकार में मंत्री थे तो एक घोटाला हुआ था जिसका नाम था एयरलाइन सीट शेयरिंग स्कैम। इस बात की जांच ईडी कर रहा था। इस मामले में भी उन्हें क्लीन चिट मिल जाने वाली है, यह मिल गई होगी। अब तीसरी खबर पर गौर कीजिए दोस्तों। Mumbai, senior Nationalist Congress Party leader Praful Patel leaves from ED office. He was summoned by the agency today over an alleged land deal with Dawood's close aide Iqbal Mirchi. और यह खबर है 18 अक्टूबर 2019 की। दाऊद इब्राहिम का जो खासम खास इकबाल मिर्ची के साथ ताल्लुकात और उससे जुड़ा भूमि का एक सौदा, इस मुद्दे को लेकर praful patel की जांच हो रही थी दोस्तों। अब इन तमाम मामलों में praful patel को क्लीन चिट मिल गया है। क्या आप अब भी कहेंगे कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करप्शन के खिलाफ गारंटी हैं? और सबसे शॉकिंग बात दोस्तों, यह खबर उनके शपथ ग्रहण से महज 2 दिन पहले आती है। मैं आपसे समझना चाहता हूं दोस्तों कि क्या यह है modi 3.0? क्या यह है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तीसरी पारी? और सबसे बड़ी बात, क्या हम मीडिया से यह उम्मीद कर सकते हैं, वो मीडिया जो देश के 99% घरों तक पहुंचता है, क्या हम godi media से यह उम्मीद कर सकते हैं कि इस मुद्दे को लेकर वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को कटघरे में रखेंगे? मैं जानता हूं दोस्तों, यह उम्मीद करना बेमानी है। मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा, जब चुनावी नतीजे आ रहे थे तब रिपब्लिक न्यूज का संवाददाता अपने आप को भाजपा का प्रवक्ता बता रहा था। उसने यह कहा कि हम बहुमत से 11 सीट दूर हैं। मैं मजाक नहीं कर रहा हूं दोस्तों, हम यानी कि इसने खुद को एनडीए का या भाजपा का बता दिया था। सुनिए क्या मजाक चल रहा था।
इलेक्शन कमीशन 25 सीट्स के ट्रेंड
नंबर बहुत फास्ट हो चुके हैं ऐश्वर्या, बड़ी बात है, हाफ वे मार्क से हम सिर्फ 11 सीट दूर है। We are only, हम 11 सीट दूर है, 11 सीट, 11 सीट।
सिर्फ 11।
काउंटिंग के लिए 160 सीट बाकी है और 11 सीट का गैप है, यानी कि एनडीए सरकार बनाने के लिए पूरी तरह से तैयार। जी मैं कहा था 9 बजे के पहले हम ट्रेंड बता देंगे और हम इलेक्शन को कॉल कर देंगे। इस वक्त we are moving towards 2 seat बाकी है, एनडीए 270 में है, 391 के सीट आप देखिए एनडीए एनडीए हाफ वे मार्क पार कर चुके हैं, NDA has crossed half way mark दोस्तों, NDA has crossed half way mark और एनडीए 350 370 के तरफ स्ट्रांगली बढ़त ले रही है।
हो गया,
यही नहीं, आज तक की ये पापा की परी खुलेआम प्राइम टाइम में झूठ बोल रही थी। वो ये कह रही थी कि भाई जिस पोस्टर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को श्री राम से बड़ा बताया गया है वो पोस्टर हो सकता है विपक्ष ने बनाया हो, जबकि आप जानते हैं दोस्तों वो पोस्टर बनाया था बीजेपी कर्नाटका ने, और जब उस मुद्दे को लेकर बवाल हुआ था तो उन्हें वो पोस्टर हटाना पड़ा। देखिए पापा की ये परी किस तरह से प्राइम टाइम में झूठ बोल रही थी।
अरे भाई, आप जब अपने आप को ईश्वर से बड़ा दिखाइएगा, आप राम के नाम पे राजनीति करिएगा तो यही होगा,
अरे आशुतोष जी, वो ईश्वर से बड़ा आप राम के उस पोस्टर पर अटक गए हैं।
यही होगा।
मैं पूछती हूँ, ऐसा भी तो हो सकता है विरोधी दलों ने वो पोस्टर, आप बताइए ना किसने बनाया था, आप बताइए ना किसने बनाया था।
हाँ तो भाई जांच करवा लो ना, भाई जांच करवाओ ना, किसने किसने पोस्टर बनवाया, जांच करवाओ ना किसने पोस्टर बनाया।
आप एक पोस्टर लेकर अटक गए हैं। अगर एक सेकंड सर, एक सेकंड आशुतोष जी, एक सेकंड सुनिए, एक सेकेंड सुनिए, एक सेकेंड सुनिए आशुतोष जी, मैं अब
तो मैंने आपके सामने दो मिसाल पेश कर दी दोस्तों। यह हालत है हमारी godi media की। और यह ना भूलें कि आज तक को इंटरव्यू देते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा था कि मैं उस इकोसिस्टम का इलाज करूंगा जो godi media पर दबाव बनाता है कठिन सवाल पूछने को लेकर। और ये इकोसिस्टम कौन है दोस्तों? मैं, रवीश, ध्रुव राठी, अजीत अंजुम, यानी कि तमाम पत्रकार जो सत्ता को कटघरे में रखते हैं, जो सत्ता से कठिन सवाल पूछते हैं, उनका इलाज प्रधानमंत्री करेंगे। याद है कि नहीं आपको क्या कहता हूं? सुनिए।
लेना देना नहीं।
प्रधानमंत्री जी, इस वक्त जितने भी लोग इस इंटरव्यू को आज तक और इंडिया टुडे पे देख रहे हो, मेरे साथी भी ये मानेंगे कि बहुत सॉलिड इंटरव्यू था। मतलब जितने भी मुश्किल सवाल हो सकते थे आपसे पूछे गए, आपने किसी
ये ही मेरा आप लोगों से शिकायत है। ये मुश्किल शब्द आपका नहीं है। एक इकोसिस्टम ने आप लोगों को डरा करके रखा हुआ है और आप लोग बुजदिल की तरह डरे हुए हो, उनके एजेंडा सेट के लिए सवाल लेके घूम रहे हो। आपको बुरा लगेगा, मैं सच कहता हूं, आप सब लोग दबाव में जी रहे हो। और मैं मानता हूं, मैं भी जाता आता हूं तो कभी पत्रकारों से कम से कम उनके हाल तबीयत वगैरह तो पूछता हूं। मैं सीरियस नेचर के सवाल जवाब नहीं करता हूं, तो पूछता हूं। मुझे ऐसा लगता है उनके दिलों में कुछ और पड़ा हुआ है, उनके अनुभव कुछ और है, लेकिन एक इकोसिस्टम ने ऐसे सवाल बना करके खड़े कर दिए कि आप तब तक पत्रकार नहीं है, आप तब तक न्यूट्रल नहीं है जब तक ये पूछे नहीं। इस मुसीबत से मुझे आपको भी निकालना है, वो काम भी मैं ही करूंगा। <laughs>
सर जब
आप भी जानते हैं प्रधानमंत्री ने करीब 80 इंटरव्यूज दिए थे, मगर एक भी इंटरव्यू मुझे नहीं दिया या रवीश को नहीं दिया। मैं नहीं भूला हूं जब rahul gandhi ने आज तक की एक रिपोर्टर को यह कह दिया था कि आप अपने टी शर्ट पर बीजेपी लिख लें या आप बीजेपी के सवाल क्यों कर रही हैं, तो इसको लेकर मीडिया में कितना बवाल हुआ था। सोशल मीडिया में तमाम जो गोदी एंकर्स थे उन्होंने rahul gandhi की आलोचना की थी। मैंने भी उस पर कार्यक्रम बनाया था, क्योंकि आज तक की जिस संवाददाता ने वो सवाल पूछा था वो बहुत ही वाहियात था, वो पूछने की वजह नहीं थी। मगर हां, rahul gandhi को भी उस शब्दावली का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए था, क्योंकि मौसमी जिन पर उन्होंने हमला किया था वो गोदी रिपोर्टर नहीं है। मगर याद कीजिएगा rahul gandhi पर कितना प्रहार हुआ था, जबकि प्रधानमंत्री ने मुंह पर आज तक के बड़े बड़े संवाददाताओं को बुजदिल बताया था। 18 सेकंड का यह क्लिप देखिए दोस्तों। ये लोग प्रधानमंत्री को देखते रहे अगर किसी में हिम्मत नहीं हुई। ऐसे में क्या आप ये उम्मीद कर रहे हैं कि modi 3.0 यानी तीसरी पारी में ये godi media आपके मुद्दे उठाएगा? सुनिए प्रधानमंत्री ने किस तरह से बुजदिल बोला था।
रहे हो, मेरे साथी भी ये मानेंगे कि बहुत सॉलिड इंटरव्यू था। मतलब जितने भी मुश्किल सवाल हो सकते थे आपसे पूछे गए, आपने किसी
ये ही मेरा आप लोगों से शिकायत है।
ये मुश्किल शब्द आपका नहीं है। एक इकोसिस्टम ने आप लोगों को डरा करके रखा हुआ है और आप लोग बुजदिल की तरह डरे हुए हो, उनके एजेंडा सेट के लिए सवाल लेके घूम रहे हो।
तो ऐसे में हम मोदी की तीसरी पारी से क्या उम्मीद कर सकते हैं? क्योंकि हम नहीं भूल सकते हैं कि पहले 10 सालों में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आलोचकों को जेल में डाल दिया जाता है। एक पत्रकार सिद्दीक कप्पन हाथरस पहुंच रहा होता है और उससे पहले ही उस पर आतंकवाद की धाराएं लगा दी जाती हैं। उमर खालिद इस वक्त जेल में आतंकवाद की धाराएं लगा दी गई थी। न्यूज क्लिक पर पहले ईडी, फिर इनकम टैक्स और उसके बाद दिल्ली की एंटी टेरर सेल रेड मारती है। प्रबीर पुरकायस्थ को जेल में डाल दिया जाता है आतंकवाद की धाराओं में। यानी कि जो भी सवाल करता है, जो भी इनका आलोचक है, उसे जेल में डाल दिया जाता है। अब जबकि भाजपा को अपने दम पर उसके पास बहुमत नहीं है, तो आपको क्या लगता है कि अगले 5 सालों में यही सब होता रहेगा? मैं आपसे पूछ रहा हूं, आपको क्या लगता है? कमेंट सेक्शन में बताइए, क्या आपको लगता है कि अगले 5 सालों में भी सत्ता से सवाल पूछने वाले पत्रकारों के साथ यही दमन होगा, यही ज्यादती होगी? दोस्तों, दिक्कत यह है कि पहले 10 सालों में हमने यह देखा कि जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आलोचक हैं, जो उनसे सवाल करते हैं, उनके खिलाफ भीड़ खड़ी की जाती है, उन्हें बदनाम किया जाता है, उन्हें एंटी नेशनल बताया जाता है। और यही नहीं, इनका godi media जो करोड़ों घरों तक पहुंचता है, जिनकी पहुंच मुझसे ज्यादा है, रवीश और ध्रुव से भी ज्यादा है, ये godi media हमारे उठाए गए मुद्दों का मजाक बनाता है। और ये मुद्दे कौन से हैं? बेरोजगारी और महंगाई। याद है कि नहीं आपको? क्या कहा था आज तक के उस तिहाड़ नुमा पत्रकार और उस पापा की परी ने? किस तरह से विपक्ष और यूट्यूबर्स जो सत्ता से सवाल करते हैं, जो मुद्दे उठाते हैं, उसका मजाक उड़ाया गया था। और यह हुआ था एग्जिट पोल्स के दौरान। देखिए,
और एक ऐसी लहर चलाने की कोशिश की जैसे कि देश में अंदर जमीन पर प्रधानमंत्री मोदी के लिए एक बड़ा नेगेटिव माहौल है और लोग बड़े परेशान हैं, संविधान खतरे में आ गया है, हमारे सारे इंस्टीट्यूशंस खतरे में आ गए हैं, बड़े बड़े नेताओं को जेल में डाल दिया, इससे लोग बड़े नाराज हैं, अर्थव्यवस्था, बेरोजगारी, ये सारे जितने मुद्दे थे, लोकतंत्र खतरे में आ गया है, आजादी हमारी खतरे में आ गई है, ये हमारे आखिरी चुनाव होंगे अगर ऐसा हो गया कि अगर प्रधानमंत्री जीत गए तो। अब ये सारे लोग क्या करेंगे?
चलिए, उनकी चिंता वो खुद करें, उनकी चिंता हमें करने की जरूरत नहीं है।
नहीं, अगले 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 यूट्यूब की चिंता, अगले अगले उनके
हाँ,
और
अगले वीडियो की वो
तो
ना मैं मानती हूं कि हमें उनको इतना स्पेस देना चाहिए कि आज
दीजिए।
अंजना, लेकिन उन्हें अब अपने अगले वीडियो के।
तक जैसे चैनल पर हमें उन पर चर्चा करने।
तो यह दिक्कत है दोस्तों। एक तरफ प्रचार तंत्र आप पर हमला करता है, एजेंसीज आप पर झूठे झूठे केसेस करती है, और फिर यह जो godi media है उसे सुपारी दी जाती है न सिर्फ विपक्ष पर निशाना साधने के लिए, बल्कि मेरे जैसे पत्रकारों पर भी निशाना साधने के लिए।
और आप में से कई लोग कमेंट सेक्शन में आके कहते हैं कि भाई तुम्हें सारी जो दिक्कत है वो सिर्फ बीजेपी में दिखाई देती है, तुम निष्पक्ष क्यों नहीं हो, तुम congress से सवाल क्यों नहीं करते हो? सरासर गलत। जब कोई संदेश खाली होता है तब मैं ममता बनर्जी से सवाल करता हूं। यह बात अलग है कि वो मामला बाद में पूरी तरह से झूठ निकलता है और भाजपा के सारे दावे झूठे निकलते हैं और वो बुरी तरह से एक्सपोज हो जाते हैं और परिणाम आपके सामने है, क्योंकि लोकसभा चुनावों में संदेश खाली का कितना मुद्दा इन्होंने बनाया था, फिर भी टीएमसी को 30 से ज्यादा सीटें मिल गईं। कहने का अर्थ क्या है? विपक्ष की सरकारों को भी मैं कटघरे में रखता हूं, रखता हूं कि नहीं रखता हूं, सवाल करता हूं कि नहीं। मगर मैं आपसे कुछ और पूछना चाहता हूं दोस्तों, क्या सत्ता पक्ष और विपक्ष में बराबरी की जा सकती है? क्या ताकतवर और कमजोर में बराबरी की जा सकती है? क्या वो व्यक्ति जो अत्याचार करता है और वो व्यक्ति जो पीड़ित है, इनमें कोई निष्पक्षता हो सकती है क्या? एक मिसाल मैं आपको देना चाहता हूं। हाथरस याद है आपको? रातों रात एक लड़की का शव पेट्रोल से जला दिया जाता है। उसका परिवार गिड़गिड़ाता रहा कि हमें अपनी बच्ची को कम से कम मेहंदी तो लगाने दो। उसके परिवार को प्रशासन ने धमकी दी थी, यह कहा था आज तो ये मीडिया है, कल तुम क्या करोगे। अब मुझे बताइए, क्या मैं उस पीड़ित परिवार और प्रशासन के बीच में निष्पक्षता बनाए रखूं? यह तो ज्यादती होगी ना। इसीलिए मैं पक्ष लेता हूं, इसीलिए मैं निष्पक्ष नहीं हूं। मुझसे यह उम्मीद मत कीजिए कि मैं congress की उसी सुर में आलोचना करता हूं जिस सुर में मैं बीजेपी की आलोचना करता रहा हूं। क्यों? क्योंकि बीजेपी सत्ता में है, बीजेपी ताकत का बेजा इस्तेमाल करती है। और सबसे बड़ी बात, इस देश का नागरिक होने के नाते मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं। आप में से कई लोग जानते हैं कि पिछले 8 सालों में मुझ पर इस सरकार के अंतर्गत झूठे इनकम टैक्स के केसेस किए गए। मुझसे जुड़ी 2 कंपनीज थी, HW news और न्यूज क्लिक। उन दोनों को बंद करवा दिया गया। न्यूज क्लिक फिर भी चल रहा है, बात वहां नहीं रुकती। ईडी ने मुझे बुलाया, मुझसे पूछताछ की। एंटी टेरर सेल ने मुझे 2 बार बुलाया, 2 बार परेशान किया। इसके अलावा प्रचार तंत्र मेरे बारे में न जाने कितने अनर्गल झूठ बोलता है। और इस प्रचार तंत्र पर कौन हावी है? यह किसका प्रचार तंत्र है? बीजेपी का प्रचार तंत्र है। अब आप मुझे बताइए, फिर भी आप मुझसे उम्मीद करते हैं कि मैं भाजपा और congress में निष्पक्ष रहूंगा? पहली बात तो इन दोनों में कोई निष्पक्षता नहीं हो सकती है। एक के हाथ में ताकत है और एक विपक्ष है। एक सीक्रेट इलेक्टोरल बॉन्ड्स यानी गुप्त चुनावी चंदे का पैसे का इस्तेमाल करता है सरकार को गिराने के लिए, और दूसरे के बैंक खाते ही फ्रीज कर दिए जाते हैं।
एक यानी कि बीजेपी, जिसके प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को ईश्वर के जैसा, ईश्वर तुल्य पेश करता है godi media, और rahul gandhi भारत जोड़ो यात्रा निकाल भी देते हैं तो उसे आप कहीं पर भी प्राइम टाइम में नहीं देखते हैं। उल्टा rahul gandhi का अक्सर मजाक भी बनाया जाता है, उनके खिलाफ दुष्प्रचार भी चलाया जाता है। तो आप बताइए, क्या मैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और rahul gandhi के बीच में निष्पक्ष रहूंगा? यह तो सामान्य ज्ञान की बात है ना। ताकतवर और कमजोर में कोई निष्पक्षता नहीं हो सकती। ताकतवर से ही सवाल पूछे जाएंगे और आगे भी मैं यही करता रहूंगा। मगर मैं उम्मीद करता हूं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपनी तीसरी पारी में अपने आलोचकों पर यह दमन नहीं करेंगे, उनकी सरकार यह दमन नहीं करेगी, एजेंसीज उन्हें परेशान नहीं करेंगे, क्योंकि सवाल पूछे जाने बंद नहीं होने वाले हैं। चाहे मैं हूं चाहे रवीश हूं, ये सवाल पूछे जाते रहेंगे, ये बंद नहीं होने वाले हैं। अभिसार शर्मा को दीजिए इजाजत, नमस्कार। स्वतंत्र और आजाद पत्रकारिता का समर्थन कीजिए, सच में मेरा साथी बनिए। बहुत आसान है दोस्तों, इस ज्वाइन बटन को दबाइए और आपके सामने आएंगे ये तीन विकल्प, इनमें से एक चुनिए और सच के इस सफर में मेरा साथी बनिए।